Hello everyone, UP police constable exam date declare हो चुकी है। जी हाँ, 18 फरवरी 2024 को ही आपका परीक्षा होगा, तो आप कंटिन्यू लग जाइए और ऑफिशियल साइट पर अपना एग्जाम सिटी देख लीजिए। सभी स्टूडेंट अब एक भी दिन मिस नहीं करेंगे और कंटिन्यू अपनी स्टडी रखेंगे। 18 फरवरी वाला पेपर आपका किस तरह का आएगा, चलिए देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए जिसे कभी बुढ़ापा न आए, उसके लिए एक शब्द क्या है? तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का अजर। फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। दूसरा क्वेश्चन देखेंगे, दिए गए शब्द का समानार्थी शब्द बताइए। कोयल का समानार्थी शब्द क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है कोकिला। तो पहला ऑप्शन राइट आंसर है। तीसरा क्वेश्चन देखेंगे, दिए गए शब्द के समानार्थी शब्द का चयन करें। लहर का समानार्थी शब्द क्या है? इसका राइट आंसर है उर्मी। फोर्थ ऑप्शन राइट आंसर है। चौथा क्वेश्चन है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। इनमें से कौन सा सही वर्तनी वाला शब्द है? तो देखेंगे आप वनस्पति किस तरह लिखा जाता है। तो वनस्पति आप सभी को किस ऑप्शन में करेक्ट आंसर दिख रहा है, सभी बताएं। तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का फोर्थ ऑप्शन, करेक्ट आंसर है फोर्थ ऑप्शन। पांचवा क्वेश्चन है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। तो प्रहलाद किस ऑप्शन में सही लिखा है? तो पहले यहाँ पर ध्यान देंगे प्रहलाद किस तरह से सही लिखा है, तो ये इस ऑप्शन में है, पहले ऑप्शन में प्रहलाद। तो देख सकते हैं आप, पहला ऑप्शन राइट आंसर है। छठवां क्वेश्चन है, आपकी परीक्षा में ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करें। वृक्ष, वह वृक्ष की डैश डाली काट रहा था, तो कौन सा ऑप्शन सही आएगा यहाँ पर? तो वह वृक्ष की डाली काट रहा था, तो सामान्य डाली नहीं, वह वृक्ष की सूखी डाली, तो ये नहीं हो सकता, ये भी नहीं है, सूखी डाली काट रहा था, तो राइट आंसर है फोर्थ ऑप्शन। अगले क्वेश्चन का आंसर देंगे सभी। सातवां क्वेश्चन है, आग में कूदना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो आग में कूदना मुहावरे का सही अर्थ है जान जोखिम में डालना। तो पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, आठवां क्वेश्चन है, उस विकल्प का चयन करें जो निम्न मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। कलेजा ठंडा होना, इसके लिए कौन सा सही अर्थ है मुहावरे का? तो मन में शांति होना, प्रिय हो-, होना, धीरज रखना, बहुत दुखी होना। तो कलेजा ठंडा होना, मन में शांति होना, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नौवां क्वेश्चन है, चंद्रमा के समान मुख वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखिए। तो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो राइट आंसर है चंद्रमुख। करेक्ट आंसर है फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दसवां क्वेश्चन है, दिए गए शब्द का विलोम चुनें। तो निर्मल का विलोम क्या है? निर्मल का विलोम बताएं सभी। तो निर्मल का विलोम है मलिन। राइट आंसर है इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन। ग्यारहवां क्वेश्चन है, दिए गए शब्द का विलोम चुनें। लघु का विलोम क्या होगा? तो लघु का विलोम होगा गुरु। राइट आंसर है इस क्वेश्चन का फोर्थ ऑप्शन। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। आपकी परीक्षा में 18 फरवरी को इसी टाइप के क्वेश्चन हिंदी के आएंगे, तो पूरा पेपर जरूर देखिएगा जो मैं आपको कराने वाला हूँ। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। कौन सा सही वर्तनी वाला शब्द है? सन्यासी किस तरह लिखा जाता है? तो देख पा रहे हैं आप, इसमें तीसरा ऑप्शन राइट आंसर है। तो थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर इसका सन्यासी। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देखेंगे, ऊपर की ओर जाने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। सिंपल क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे हिंदी के, ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ऊपर की ओर जाने वाला, उसके लिए एक शब्द क्या होगा? ऊर्ध्वगामी। फोर्थ ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देखेंगे, फोर्टीन क्वेश्चन है, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए जिसके समान कोई दूसरा न हो, उसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो उसे कहते हैं अद्वितीय। राइट आंसर है इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देखेंगे, पंद्रहवां क्वेश्चन है, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द चुनिए जो पहले हो चुका हो, उसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो जो पहले हो चुका हो उसके लिए होता है भूतपूर्व। तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देंगे। अगर आप सभी ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लेना और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए जो आंखों के सामने हो, उसे उसे क्या कहते हैं? जो आंखों के सामने हो प्रत्यक्ष। तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देंगे, सत्रहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो कोल्हू का बैल होना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। तो कोल्हू का बैल होना उसके लिए एक अर्थ क्या है? तो यहाँ पे देखेंगे चार ऑप्शन को, रात दिन काम में लगे रहना, बैल से कोल्हू चलवाना ये तो नहीं होगा, बैल के समान बुद्धि होना ये भी नहीं होगा, कोल्हू में बैल जोतना तो ये भी नहीं होगा। राइट आंसर है रात दिन काम में लगे रहना, उसी को कहते हैं कोल्हू का बैल होना। पहला ऑप्शन राइट आंसर है।
सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। कौन सा सही वर्तनी वाला शब्द है? उत्कृष्ट किसमें ऑप्शन में राइट आंसर है। तो आप पहले बोल के देखेंगे उत्कृष्ट कैसे बोला जाता है। तो उत्कृष्ट तो ये तो होगा नहीं, ये भी नहीं होगा और ये भी नहीं होगा। उत्कृष्ट दूसरा ऑप्शन राइट आंसर है। उन्नीसवां क्वेश्चन है, सभी करेक्ट आंसर करेंगे। दिए गए शब्द का विलोम चुनें। गणा का विलोम क्या होगा? तो गणा का विलोम बताओ सभी क्या होगा। तो यहाँ पे देखेंगे विलोम पूछा है तो ये तो पर्यायवाची इसके द्वेष, ईर्ष्या, निंदा गणा के, ठीक है। लेकिन एक ही ऑप्शन बचता है प्रेम। विलोम इसका क्या हो जाता है? प्रेम। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह आप आंसर कर सकते हैं ऑप्शन एलिमिनेट करके। बीसवां क्वेश्चन है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। कौन सा सही वर्तनी वाला शब्द है? व्यवस्था किस तरह लिखा जाता है? तो आप देख सकते हैं कौन से ऑप्शन में सही बैठ रहा है, व्यवस्था। तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करेंगे सभी। इक्कीसवां क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर करें। पत्थर की लकीर होना मुहावरे का सही अर्थ है, बताओ कौन सा इसका राइट आंसर है। तो पहला ऑप्शन है मूर्ख होना, गलत है। नकल करना, ये भी गलत है। कठोर होना और बात पक्की होना। तो देखो पत्थर की लकीर होना, कठोर होना तो नहीं होगा, बात पक्की होना। तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का फोर्थ ऑप्शन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बाईसवां क्वेश्चन है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। तो इसमें राजनीतिक किस तरह से लिखा जा सकता है? तो आप सभी जल्दी से आंसर करें। देखो राजनीतिक, राजनीतिक तो ये नहीं होगा, ये भी नहीं होगा और देखो ये भी नहीं होगा। राजनीतिक सेकंड ऑप्शन में करेक्ट आंसर लिखा है। आप ऑप्शन एलिमिनेट करेंगे तो इजीली आंसर दे पाएंगे। इसी तरीके को अब आजमाना आपको एग्जाम में, आजमाना नहीं है, लागू करना है। तेईसवां क्वेश्चन है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। तो अल्पायु किस ऑप्शन में सही लिखा है? तो देखेंगे अल्पायु किस ऑप्शन में सही है, अल्पायु, ठीक है। तो किस ऑप्शन में है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सेकंड ऑप्शन। देख सकते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये नहीं हो सकते तीनों ऑप्शन। ऑप्शन देखते ही एलिमिनेट करना सीखिए। चौबीसवां क्वेश्चन है, दिए गए शब्द का विलोम चुनें। उत्कृष्ट का विलोम, विलोम पूछा है न कि इसमें आपको वर्तनी, तो उत्कृष्ट का विलोम क्या होगा? तो यहाँ पे देखो पहला है संकरी, ये नहीं है, कष्ट ये नहीं है, कृष्ण ये भी नहीं है। तो राइट आंसर है निकृष्ट। उत्कृष्ट का विलोम है निकृष्ट। तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का फोर्थ ऑप्शन।
पच्चीसवें क्वेश्चन का आंसर दीजिए सभी। निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो आँख न बहाना, एक आँख न बहाना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। तो राइट आंसर बताएं, एक आँख न बहाना। तो देखो पहला ऑप्शन है कान काना होना, ये तो गलत है। जरा भी अच्छा ना लगना ये हो सकता है, बहुत अच्छा लगना ये तो गलत है। एक आँख से देखना ये भी गलत है। तो एक ही ऑप्शन बचता है सेकंड ऑप्शन, जरा भी अच्छा ना लगना, तो fourth second option right answer है। तो आपने इन 25 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन सही किए हैं कमेंट में ज़रूर बताएंगे। और नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पर चाहते हैं, किस सब्जेक्ट से संबंधित, ज़रूर कमेंट में लिखिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आपने हमारी ये दोनों वीडियो नहीं देखी है तो इसका लिंक आपको मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप यहाँ से भी देख सकते हैं। Thanks for watching my video.